T20 world cup की शुरुआत होने वाली है। सभी टीमें तैयारी में जुट गई हैं। सभी टीमों के खिलाड़ी भी लगभग तय हो चुके हैं। India ने भी अपने स्क्वाड का ऐलान कर दिया है। कुल मिलाकर T20 world cup का इंतजार सभी cricket प्रेमियों को बड़े ही बेसब्री से है। वहीं जब भी cricket के किसी टूर्नामेंट की शुरुआत होती है तो हमारी निगाहें भारत पाकिस्तान के मुकाबले का दिन ढूंढती हैं। कभी कभी तो ऐसा लगता है कि cricket मतलब भारत और पाकिस्तान, क्योंकि दोनों देश के बीच जब भी कोई मुकाबला होता है पूरी दुनिया के cricket प्रेमी कामधाम सब कुछ छोड़ छाड़ कर टीवी से चिपक जाते हैं और हर एक गेंद का आनंद लेते हैं। इसलिए ICC भी भारत पाकिस्तान मैच को ऐसे दिन शेड्यूल करता है कि सभी को मैच देखने में सहूलियत हो। अब जैसा कि मैंने बताया कि T20 world cup की शुरुआत होने वाली है और इस वर्ल्ड कप में भारत पाकिस्तान का मुकाबला cricket फैंस के लिए अभी से ही रोमांचक बना हुआ है। ये मुकाबला 23 अक्टूबर को मेलबोर्न में होगा, लेकिन यहां दिलचस्प बात यह है कि इस मैच के सभी टिकट्स पहले ही बिक चुके हैं। 5 लाख से भी ज्यादा प्रशंसकों ने टिकट खरीदे हैं। अब इस बात से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि इस मुकाबले को लेकर लोगों में कितनी उत्साह है। ICC की विज्ञप्ति में कहा गया है, खड़े होकर मैच देखने के लिए अतिरिक्त टिकटों की व्यवस्था की गई, जो बिक्री के लिए रखे जाने के बाद मिनटों में ही बिक गए। प्रतियोगिता से पहले आधिकारिक बिक्री केंद्र शुरू किया जाएगा, जहां प्रशंसक अंकित मूल्य पर टिकटों का आदान प्रदान कर सकते हैं। ICC ने आगे कहा, T20 विश्व कप में 16 अंतर्राष्ट्रीय टीमों के मैच देखने के लिए 82 देशों के प्रशंसकों ने टिकट खरीदे हैं। ICC महिला T20 विश्व कप 2020 के बाद यह पहला अवसर होगा जबकि ICC की किसी प्रतियोगिता में स्टेडियम खचाखच भरे होंगे। तब MCG में खेले गए फाइनल मैच में 86,174 दर्शक स्टेडियम में मौजूद थे। आपको बता दें कि पिछले साल T20 world cup में विराट कोहली की कप्तानी वाली टीम India को पाकिस्तान के खिलाफ 10 विकेट से शर्मनाक हार का सामना करना पड़ा था। वहीं अब की बार भारतीय टीम के पास मौका होगा कि ये पिछले हार का बदला ले सके और हिसाब बराबर कर सके। चलिए अब आपको बता देते हैं कि T20 world cup 2022 में भारत का मुकाबला कब और किस टीम से होगा। भारत बनाम पाकिस्तान 23 अक्टूबर मेलबर्न। भारत बनाम group A runner up 27 October Sydney. Bharat बनाम साउथ अफ्रीका 30 अक्टूबर पर्थ। भारत बनाम बांग्लादेश 2 नवंबर एडिलेड।
भारत बनाम ग्रुप बी विनर 6 नवंबर मेलबर्न। तो ये सारे वो तारीख और स्टेडियम हैं जहां भारत का मुकाबला दूसरे टीमों के साथ होने वाला है। और जैसा कि आप जानते हैं कि बीसीसीआई ने खिलाड़ियों के नाम की घोषणा भी कर दी है। अब देखना होगा कि बीसीसीआई ने जिन पर भरोसा जताया है वो कितने खरे उतरते हैं। वैसे आपको क्या लगता है, क्या भारत पाकिस्तान से अपनी पिछली हार का बदला ले पाएगा? कमेंट करके जरूर बताएं।